कहानी अब तक। माही ऋषभ की बात सुन आंखें बंद कर सोचने लगी, क्या ऋषभ सच में मुझसे प्यार करता है? फिर वो जब से उनकी मुलाकात हुई तब से अब तक सब चीज़ें याद करने लगी। फिर आंखें खोल ऋषभ को देख एक्साइटेड होते हुए बोली, मतलब तुम सच में मुझसे प्यार करते हो? और उसके गले लग गई। ऋषभ भी उसके गले लगे ही बोला, हाँ, अपनी जान से भी ज़्यादा। अब आगे। थोड़ी देर गले लगने के बाद ऋषभ माही से अलग हुआ और बोला, माही अब तो साइन करोगी ना? माही थोड़ा सोचते हुए बोली, हाँ, पर मेरी कुछ शर्तें हैं। ऋषभ माही की गोद में सिर रख सोफे पर लेटते हुए बोला, मुझे पता था शेरनी इतनी आसानी से तो शादी के लिए मानोगी नहीं, वैसे क्या शर्तें हैं स्वीट हॉट? माही उसके बालों में हाथ फेरते हुए मुस्कुरा कर बोली, अरे वाह, बड़े अच्छे से जानते हो मुझे। फिर वो आगे बोली, मेरी पहली शर्त ये है कि तुम मेरे बारे में किसी को नहीं बताओगे कि मैं कौन हूँ। ये बात सिर्फ अक्षत और तुम तक ही रहनी चाहिए। बोलने के बाद वो ऋषभ को देखने लगी। ऋषभ ने अपनी पलकें झपका कर आगे बोलने का इशारा किया। माही ने आगे कहा, दूसरी, तुम कभी भी मुझे फोर्स नहीं करोगे कि मैं तुम्हारी सवालों का जवाब दूं। और तीसरी, मैं जैसे अपनी लाइफ पहले जीती थी अभी भी वैसे ही जीऊगी। अगर ये सारी शर्तें मंजूर है तो शादी के लिए रेडी हूँ। ऋषभ ने सारी शर्तें सुनकर बोला, मुझे तुम्हारी सारी शर्तें मंजूर है, पर लास्ट वाली नहीं, तुम जैसा मैं चाहूँगा वैसे ही जियोगी। माही जवाब में कुछ बोलने ही वाली थी कि ऋषभ ने उसके होठों पर उंगली रख दी और बोला, अब और कुछ नहीं सुनूंगा, मैंने तुम्हारी सारी शर्तें मानी, एक मेरी भी माननी होगी। माही को समझ आ गया था ऋषभ अब उसकी नहीं सुनेगा। उसने उसका हाथ हटा लिया और बोली, अच्छा ठीक है, लाओ मुझे पेपर दो। ऋषभ माही की बात सुन खुश हो गया और जल्दी से उसकी गोद से उठा और टेबल से पेपर उठा माही को देते हुए बोला, जल्दी साइन करो इस पर। वो इतना खुश था कि वो अपनी खुशी छुपा तक नहीं पा रहा था। आज उसे उसकी लाइफ का सबसे कीमती साथी जो मिलने वाला था। माही ने भी हाँ में सिर हिला दिया और फाइल ले उसमें साइन करने लगी। साइन कर उसने पेपर ऋषभ को दे दिए और पेपर के साथ ही एक प्यारी सी स्माइल भी दी। ऋषभ ने भी एक स्माइल दी और पेपर लेकर देखने लगा। सब देखने के बाद उसने माही की तरफ देख अपनी इंटेंस नज़रों के साथ कहा, कॉन्ग्रेट्स मिसेज कुंद्रा। फिर पेपर वापस टेबल पर रख दोबारा माही की गोद में लेट गया और उसकी पेट में मुंह घुसाकर बोला, आई लव यू माही दिल। मैं आज कितना खुश हूँ मैं बता नहीं सकता। माही ने भी उसके बोलों में हाथ फिरते हुए कहा, लव you to Rishabh, मैं भी बहुत खुश हूँ।
वो दोनों अभी बातें कर ही रहे थे कि अक्षत अंदर आया और ऋषभ को इधर उधर देखने लगा। गेट की आवाज़ सुन माही ने गेट की तरफ देखा तो अक्षत थोड़ा परेशान लग रहा था और किसी को ढूंढ रहा था। असल में गेट माही के पीछे था और ऋषभ सोफे से पूरा ढका हुआ था, जिस वजह से ऋषभ उसे दिखाई नहीं दिया और वो बाकी जगह इसलिए देख रहा था क्योंकि ऋषभ अपनी चेयर पर नहीं था और वो और कहीं नहीं बैठता है। माही अक्षत को देख हैरानी के साथ उससे पूछी, क्या हुआ अक्षत, किसे ढूंढ रहे हो? अक्षत माही को देख बोला, मैं ऋषभ को ढूंढ रहा हूँ, एक इमरजेंसी आ गई है। ऋषभ जो सुकून से माही की गोद में लेटा हुआ था वो अपना एक हाथ ऊपर कर बोला, मैं यहाँ हूँ। अक्षत ने ऋषभ का हाथ देखा तो वो माही के सामने आया और उसकी आंखें बड़ी हो गई। वो अचरज के साथ बोला, ऋषु तू माही की गोद में ऐसे क्यों लेटा है? ऋषभ उठा और सोफे पर बैठते हुए बोला, ऐसे से क्या मतलब है तेरा? मैं अपनी बीवी के गोद में जैसे चाहूँ वैसे सोऊं। माही ऋषभ के मुंह से बीवी सुन उसे बहुत अच्छा लग रहा था क्योंकि वो कब से इसी के सपने देखा करती थी। अक्षत ऋषभ की बात सुन उसकी आंखें बाहर आने को थी। वो कभी कोमल को देखता तो कभी ऋषभ को। फिर वो माही को देख बोला, माही तुमने साइन कर दिया, वो भी बिना किसी बवाल के। इस बात पर माही और ऋषभ दोनों ने अपनी एक आईब्रो उठा उसे घूरने लगे, जिससे अक्षत डर गया और अपनी बात को सही करते हुए बोला, मेरा मतलब ये है तुम इतनी आसानी से कैसे मान गई? माही ऋषभ को देखते हुए बोली, क्योंकि हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं तो शादी करने में क्या हर्ज है। अक्षत माही का जवाब सुन हाँ में सिर हिला दिया। तभी पीछे से कोमल आके माही के गले लग गई और बोली, कॉन्ग्रेट्स माही, आखिरकार तूने अपना सपना पूरा ही कर लिया। असल में कोमल को भी रोहित का एक मैसेज आया था जो वो बताने अंदर आई थी और उसने भी ये सुन लिया था कि ऋषभ और माही ने शादी कर ली है। वो इस बात से हैरान और खुश दोनों थी। माही उसके मुंह पर हाथ रखते हुए धीरे से बोली, अबे पागल, देख कर तो बोला कर। फिर वो ऋषभ को देखने लगी जो उसे इस वक्त घूर रहा था, जिसे देख माही ने अपने दांत दिखा दिए। माही ने भी कब से ऋषभ को पाने के सपने संजो रखे थे और ये बात कोमल भी जानती थी, पर इतनी आसानी से अवनी कैसे ऋषभ से हाँ कर देती। आखिर लड़की है भाई, थोड़े बहुत नखरे तो चलते ही है। कोमल माही की बात सुन वापस से नॉर्मल हुए और ऋषभ के सामने आ अपना हाथ आगे कर बोली, कॉन्ग्रेट्स ऋषभ, आखिर माही की नाराजगी दूर कर ही दी तुमने। ऋषभ ने भी कोमल से हाथ मिलाया और बोला, ये तुम किसी सपने की बात कर रही थी।
कोमल ने एक बार माही को देखा जो ना में सिर हिला रही थी, फिर ऋषभ को देख स्माइल के साथ बोली, वो क्या है न ऋषभ, माही का सपना था तुमसे शादी करने का और वो तुमने आज पूरा कर दिया। ऋषभ कोमल की बात सुन बोला, अच्छा बस इतनी सी बात। कोमल ऋषभ की बात को बीच में कटते हुए बोली, नहीं ऋषभ सिर्फ इतना ही नहीं है, उसने तो पूरी प्लानिंग कर ली है, यहाँ तक कि बच्चों के नाम तक रख लिए है। ऋषभ कोमल की बात सुन आंखें बड़ी कर माही को देखने लगा जो शर्म के मारे अपना सिर नीचे कर रखी थी। ऋषभ माही को देख परेशान करते हुए बोला, अरे वाह बीवी, तुम तो मुझसे भी आगे का सोच कर बैठी हो। और इतना बोल वो हंसने लगा। माही जो सर नीचे कर शर्मा रही थी वो ऋषभ की बात सुन आंखें भींच कर याद करने लगी जब उसने कोमल को ये सब बातें बताई थी और अपने आप को कोस रही थी आखिर उसने कोमल को बताया ही क्यों। फ्लैशबैक। यूएसए में मुलाकात के बाद माही पूरे रास्ते बस आरके के बारे में ही सोच रही थी क्योंकि वो उसे कुछ जाना पहचान लग रहा था। वो जब वापस अपने अपार्टमेंट में आके सोई थी तब उस रात उसने सपने में देखा था कि उसकी और ऋषभ की शादी हो रही है और कुछ सालों बाद उनके दो बच्चे भी हुए थे। अगली सुबह जब माही उठी थी तब उसे रात का सपना याद आ रहा था और वो उसके बारे में सोच रही रही। तभी कोमल का फोन आया। माही ने कोमल को सब बता दिया जिस पर कोमल ने उसका खूब मजाक उड़ाया और हंसते हुए बोली, वो बस सपना है अवनी। इस पर माही चिढ़ते हुए बोली, हाँ हाँ पता है, पर यार काश वो सपना सच हो जाए। ऋषभ कितना हैंडसम है, बिल्कुल जैसा मुझे लड़का चाहिए था वो बिल्कुल वैसा ही है। मैंने तो बच्चों के नाम तक सोच लिए है। कोमल ने उसे चिढ़ाते हुए कहा, बड़ी फास्ट है यार अवनी, तूने तो एक ही दिन में उसके साथ पूरी जिंदगी ही बिता ली। और इतना बोल वो जोरों से हंसने लगी। Flashback and. फिर माही सिर ऊपर कर आंखें खोल बड़े एटीट्यूड के साथ बोली, हाँ सोचा था तो इसमें प्रॉब्लम क्या है, और वैसे भी वो बस एक सपना था और कुछ नहीं। सब उसका इतना कॉन्फिडेंस देख दंग थे। ऋषभ को कुछ मस्ती सूझी और वो उसके पास आकर बोला, वैसे वो तुम्हारा सपना कुछ हद तक सच तो हो ही गया है, क्यों ना पूरी तरह से सच कर ले। और इतना बोला उसने एक आंख मारी। माही ऋषभ की बातों का मतलब समझ जल्दी से बोली, नहीं नहीं उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। फिर वो मन ही में बोली, कितना ठरकी है, सबके सामने बोल रहा है। ऋषभ की बात सुन कोमल और अक्षत मन ही मन हंस रहे थे। सब अभी बात ही कर रहे थे कि ऋषभ को याद आया कि अक्षत कुछ जरूरी काम से आया था। वो अक्षत को देख अपनी सख्त आवाज में बोला, ये हंसना छोड़ो और ये बताओ कि किस इमरजेंसी की बात कर रहे थे तुम। अक्षत जो ये भूल ही गया था वो कुछ काम से अंदर आया था। वो कुछ सोचते हुए अचानक बोला, अरे हाँ ऋषु, मैं तो भूल ही गया था। फिर उसने एक नज़र माही और कोमल को देखा जो बड़े ध्यान से उसे देख रहे थे।
फिर वापस ऋषभ को देखने लगा, मानो पूछ रहा हो सबके सामने बोलूं क्या। फिर जब ऋषभ ने हाँ में सिर हिला दिया तो अक्षत ने एक गहरी सांस ली और थोड़ा सीरियस टोन में बोला, ऋषु, मल्होत्रास ने तुझे मरने की के लिए एक खुफिया टीम तैयार की है। जिस तरह ऋषभ का बिजनेस हर सेक्टर में था उसी तरह मल्होत्रा का भी बिजनेस हर सेक्टर में था, पर ऋषभ के बिजनेस स्किल्स की वजह से ऋषभ हमेशा उनसे आगे ही रहता था और यही कारण था कि ऋषभ और मल्होत्रास दोनों एक दूसरे के राइवल थे। ऋषभ अक्षत की बात सुन बड़े नॉर्मल वे में बोला, तो इसमें इतनी सीरियस होने की क्या बात है, मुझे मारने की कोशिश तो हर कोई मेरे पीठ पीछे करता ही है। अक्षत ऋषभ को आगे बताते हुए बोला, पर ऋषु बात यह है, उन्हें ये पता चल गया है कि तू कौन है और उन्होंने तुझे सामने लाने के लिए तेरी फैमिली का इस्तेमाल किया। वो तो वक्त रहते हमें पता चल गया और हमने उनकी टीम के कुछ आदमियों को पहले ही पकड़ लिया, पर वो लोग रुकने वाले नहीं हैं। अक्षत की बातें सुनकर ऋषभ की आंखें गुस्से से एकदम लाल हो गई और उसकी नशे दिखने लगी। माही और कोमल ऋषभ को गुस्से में देख डर गई क्योंकि वो बहुत भयानक लग रहा था। फिर भी अवनी हिम्मत कर ऋषभ के कंधों पर हाथ रख प्यार से बोली, ऋषभ। अवनी कुंद्रा और मल्होत्रास की दुश्मनी के बारे में जानती थी, पर उसे ये नहीं पता था कि मल्होत्रास ऋषभ की फैमिली को भी बीच में ले आएंगे, क्योंकि बिजनेस वर्ल्ड में किसी को दुश्मनी निकालनी हो तो भी वो कभी फैमिली को इन्वॉल्व नहीं करते हैं। ऋषभ जो गुस्से की वजह से बस फटने ही वाला था वो माही की आवाज़ सुन शांत हुआ और बोला, माही तुम यही रहो, मुझे कुछ काम है, मैं निपटा के आता हूँ। फिर वो उठ के जाने लगा। तभी कोमल ऋषभ को रोकते हुए बोली, ऋषभ हमें भी कहीं जाना है। ऋषभ मुड़ा और कोमल की तरफ सवालियों नजरों से देख बोला, कहाँ जाना है? कोमल ने माही को देखा और आंखों से कुछ इशारा कर दिया। माही समझ गई और बातें बनाते हुए ऋषभ से बोली, वो हमें एक डील फाइनल करनी है, इसलिए हमें जाना होगा। ऋषभ ने भी ज़्यादा सवाल ना पूछते हुए बोला, ठीक है, पर तुम्हारे साथ मेरे बॉडीगार्ड जाएंगे। माही मना करते हुए बोली, नहीं ऋषभ, मेरे बॉडीगार्ड काफ़ी है मेरे लिए, तुम इन्हें अपने साथ ले जाओ, तुम्हें ज़्यादा ज़रूरत है। ऋषभ ने सोचा माही सही बोल रही है, इसलिए उसने ज़्यादा कुछ नहीं बोला और वापस मुड़कर जाने लगा। तभी माही को कुछ याद आया और वो ऋषभ को रोकते हुए बोली, ऋषभ मेरे आदमी। वो इतना ही बोल पाई होगी कि ऋषभ चलते हुए ही बोला, तुम्हारे सारे आदमी सही सलामत वापस अपनी जगह जा चुके हैं और तुम्हारे बेस पर से मेरे सारे आदमी जा चुके हैं। वो इतना बोलते बोलते बाहर चला गया। ऋषभ बाहर आके अक्षत को बिना देखे ऑर्डर देने वाले लहजे में बोला, माही के पीछे एक छोटी टीम भेजो और हाँ, उसे पता नहीं लगना चाहिए। अक्षत ने ओके बोला और किसी को फोन कर कुछ समझाने लगा।
अब आगे अंदर हाल में माही ऋषभ के जाने के बाद कोमल को देखकर बोली, डेड ने इस बार क्या किया है? कोमल जवाब में बोली, अनल ने इस बार तो अपनी सारी हदें पार कर दी है, वो अब तक सिर्फ लोगों को मारना, ड्रग डीलिंग, लड़कियों की तस्करी, बस ऐसे ही काम करते थे, पर इस बार उन्होंने छोटे बच्चों के बॉडी पार्ट को बेचना शुरू कर दिया है, ना जाने कितने बच्चे इसका शिकार भी हो चुके हैं। माही कोमल की बात सुन अपने हाथों की मुठिया बंद कर गुस्से से बोली, डेड इस बार तो अपने हद पार कर दी है, इसका खामियाजा तो आपको भुगतना ही पड़ेगा। फिर वो कोमल को देखते हुए बोली, एक घंटे में जो बच्चे जिंदा बचे हैं वो वापस अपने घर होने चाहिए और डेड के जितने बेस है सब पर बोम लगा दो। कोमल ने फिक्र जताते हुए बोला, अगर हमने ऐसा किया तो उन्हें पता चल जाएगा कि क्वीन ऑफ डार्क तुम ही हो। जवाब में माही ने एक मिस्ट्रियस स्माइल के साथ कहा, लग जाने दो पता, अब बहुत छुप लिया, पर लगता है अब सामने आकार ही दुनिया को देखना होगा। कोमल को समझ तो नहीं आया माही ऐसा क्यों कर रही है, पर उसने ओके बोलकर रोहित को फोन करके सब समझा दिया और वहां से जाने लगी। थोड़ी देर में दोनों ऋषभ के चौपर से अपने बेस की तरफ चल दी। बाहर अक्षत ने फोन काटकर वापस से ऋषभ की तरफ देख बोला, ऋषभ, उन मल्होत्रास का क्या करना है? ऋषभ एक डेविल स्माइल के साथ बोला, जो सबके साथ होता है वही इनके साथ भी होगा। अक्षत समझ गया ऋषभ क्या बोलना चाहता है। उसने भी एक मिस्ट्रियस स्माइल के साथ कहा, हो जाएगा बॉस। और फिर वापस से किसी को फोन कर कुछ समझाने लगा। कुछ देर में दोनों भी अपने चौपर में बैठकर कहीं निकल गए। दूसरी तरफ 45 मिनट बाद माही का चौपर उनके बेस पर लैंड हुआ। सब ये देखकर हैरान थे कि माही आरके के पर्सनल चौपर से कैसे आ रही है, पर किसी की हिम्मत नहीं हुए पूछने की। उनके उतरते ही रोहित अपना सिर झुकाकर बोला, बॉस आपने जैसा ऑर्डर दिया था हमने वैसा कर दिया है। फिर एक रिमोट आगे करते हुए वो बोला, बस ये बटन दबाना रह गया है। माही ने फट से वो रिमोट ले लिया और अंदर अपने कंट्रोल रूम में चली गई। उसके पीछे रोहित, कोमल और उसकी टीम चल रही थी। अंदर आके वो रोहित की तरफ मुड़ी और बोली, मुझे सब लाइव देखना है। रोहित ने वहां खड़े कुछ बंदों को इशारा किया। उन्होंने एक बड़ी से स्क्रीन ऑन कर दी जहां पर डेविड के सारे बेस की लाइव फोटोज चल रही थी। माही ने अपने हाथ में पकड़े रिमोट को देखा और बटन दबा दिया। बटन दबते ही डेविड के हर बेस में बम ब्लास्ट होना शुरू हो गए। दूसरी तरफ सुनसान जंगलों के बीच एक बड़ी से हवेली थी। उसके अंदर बहुत सारे लोग सर झुका खड़े थे और हवेली के बीचों बीच ऋषभ एक किंग साइज चेयर पर बड़े शान से बैठा हुआ था। उसके सामने कई सारे लोग आधमरी हालत में चेयर पर बंधे हुए थे। उनमें से करीब चालीस साल का एक आदमी गिड़गिड़ाते हुए बोला, आर के हमें माफ़ कर दो, हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई, हमें बिजनेस के बीच फैमिली को नहीं लाना चाहिए था।
प्लीज हमें माफ कर दो। ऋषभ ने एक नकली हंसी हंसते हुए कहा, अरे बहुत जल्दी नहीं समझ आ गया। उद्धरण चिन्ह। फिर वो वो अपनी कोल्ड वॉइस में बोला, ये सब तो तुम्हें मुझसे उलझने से पहले सोचना चाहिए था, अब तो बहुत देर हो गई। ऋषभ की बात सुन वो आदमी फिर थोड़ा डराने वाले लहजे में बोला, आर के अगर तूने हमें आज मार भी दिया तो हमारे आदमी फिर भी तेरी फैमिली को नहीं छोड़ेंगे। ऋषभ जोर से हंसते हुए बोला, अरे अरे मिस्टर मल्होत्रा, आपको सच में लगता है मैं तुम लोगों को मार के इतनी आसान सजा दूंगा? गलत सोच रहे हो तुम, तुम सभी तड़प तड़प कर मरोगे और रही बात मेरी फैमिली की तो उनके लिए मैं हूँ। ऋषभ की बात सुन वो सब लोग अंदर तक कांप गए क्योंकि ऋषभ बहुत ही ज़्यादा तड़पाने वाली सजाएं देता था। ऋषभ वहां से उठा और बाहर की ओर जाते हुए अक्षत से बोला, इन्हें ब्लैक चैम्बर में भेज दो और वहां इनकी खूब खातिरदारी करो। अक्षत ने भी ओक बॉस बोला और सब गार्ड को इंस्ट्रक्शन देने लगा। ऋषभ सीधा अपने चौपर में बैठ कुंद्रा पैलेस की ओर निकल गया। चौपर में बैठे उसने अपना फोन निकाल और माही को जल्दी से घर आने का मैसेज किया। माही के बेस में माही अभी डेविड के बेस को जलते हुए ही देख रही थी, तभी उसके फ़ोन पर नोटिफिकेशन आया। उसने अपना फ़ोन निकाल देखा तो उसमें ऋषभ का मैसेज था जल्दी घर आने का। माही ने सोचा ऐसा क्या हो गया जो ऋषभ उसे जल्दी घर आने को बोल रहा है। फिर उसे ध्यान आया कि वो तो जानती ही नहीं कि ऋषभ रहता कहाँ है। वो उससे पूछने ही जा रही थी कि उधर से मैसेज आया चौपर में बैठ जाओ, वो खुद तुम्हें घर ले आएगा। माही ऋषभ का मैसेज देख हल्की सी स्माइल करती है और वापस फोन बंद कर रोहित को कुछ समझा जल्दी से वहां से निकल जाती है। उसको ऐसे जाता देख रोहित कोमल से बोला, कोमल बॉस को हुआ क्या है, आज इतनी जल्दी में कैसे चली गई और आज वो आरके के पर्सनल चौपर से कैसे आ रही थी? कोमल रोहित की बातों का जवाब देते हुए बोला, क्योंकि माही ने आरके से आज शादी कर ली है और वो अभी उसी से मिलने जा रही है। कोमल की बात सुन रोहित सदमे में था। कोमल ने उसके कंधे हिलाते हुए बोला, रोहित रोहित। रोहित होश में आया और आंखें बड़ी करके बोला, क्या बॉस ने सच में आरके द माफिया किंग से शादी की है? कोमल ने हाँ में अपना सिर हिला दिया। रोहित आगे हैरानी के साथ बोला, पर कब, कैसे, और आरके को हमारी बॉस में ऐसा क्या दिख गया जो सीधे शादी ही कर ली? रोहित की बात सुन कोमल उसे घूरते हुए बोली, क्या मतलब है तुम्हारा अवनी आर के के लायक नहीं है? रोहित हड़बड़ाते हुए बोला, नहीं नहीं मेरा मतलब वो नहीं है, मैं तो बस ये बोल रहा हूँ जो आदमी लड़कियों को देखता तक नहीं वो किसी से शादी कर कैसे सकता है।
कोमल रोहित को जवाब देते हुए बोली, क्योंकि आर के माही से प्यार करता है। एक बार फिर रोहित को झटका लगा, वो बोला, पर बॉस और आर के तो एक ही बार मिले हैं और एक बार में ही प्यार हो गया। कोमल उसे फ्रास्तेद होकर बोली, वो एक बार नहीं कई बार मिल चुके हैं, पर मैं तुम्हें कुछ नहीं बता सकती, अब जाओ यहाँ से अपना काम करो। उद्धरण चिन्ह। रोहित कोमल की बात से थोड़ा हट हुआ, फिर भी अपने सवालों को मन में लिए ही वहां से चला गया। अब आगे कुंद्रा प्लेस। माही का चौपर पैलेस के गार्डन में लैंड हुआ। उसके लैंड होते ही एक बॉडीगार्ड ने चौपर का गेट खोला। माही चौपर से बाहर आई। वह पर जितने भी लोग थे सबने माही को ग्रिट किया। माही ने देखा वहां पर ऋषभ के खास बॉडीगार्ड के अलावा कोई नहीं था। ऋषभ ने सबको पहले ही बता दिया था कि माही उनकी लेडी बॉस है। एक बॉडीगार्ड माही को लेकर अंदर की तरफ चल पड़ा। माही के पीछे सारे बॉडीगार्ड चल रहे थे। माही उस पैलेस को देख रही रही थी। वो सच में एक बहुत ही खूबसूरत पैलेस था, पूरा सफ़ेद संगमरमर से बना हुआ। वो किसी हेवन से कम नहीं लग रहा था। उसका गार्डन इतना बड़ा था कि उसमें एक पैलेस और बन जाए। माही को पैलेस के गेट पर छोड़ वो गार्ड्स वापस अपनी जगह जाके खड़े हो गए। उनको जाता देख माही उनसे कुछ पूछने ही वाली थी कि एक मेड उसके पास आ सिर झुका बोली, मैम आप हमारे साथ चलिए, सर आपका वेट कर रहे हैं। माही भी उसके साथ चल पड़ी। मेड उसे एक कमरे के सामने छोड़कर चली गई। माही उस गेट को खोल अंदर चली गई। वो जैसे ही अंदर घुसी वह का नज़ारा देख एकदम सरप्राइज थी। कमरा बहुत ही बड़ा था। उस कमरे की हर चीज़ इतनी लग्जरियस लग रही थी कि जैसे करोड़ों की हो। बीचों बीच एक round shape king size bed था। बेड के ऊपर ऋषभ की एक तस्वीर थी जिसमें वो किसी राजा की तरह बैठा हुआ था, जिससे वो बहुत ही हैंडसम लग रहा था। माही उसे देखने में इतना खो गई थी कि उसे पता ही चला ऋषभ उसके पीछे खड़ा हो उसे देख रहा है। ऋषभ उसके पास आया और उसे कमर से पकड़ अपने सीने से लगा लिया। माही जो उसकी तस्वीर देखने में खोई थी वो अपनी कमर पर किसी का हाथ महसूस होते ही डर गई, पर जैसे ही ऋषभ ने उसे सीने से लगाया उसकी खुशबू से माही समझ गई ये कोई और नहीं ऋषभ है। वो शांत हुई और बोली, आप ये क्या कर रहे हैं? ऋषभ उसकी गर्दन पर किस करते हुए बोला, मैं तो बस अपनी बीवी से प्यार कर रहा हूँ। उद्धरण चिन्ह डॉट डॉट डॉट। माही ऋषभ के किस करने से सिहर रही थी और उसकी बात सुन शर्मा रही थी। फिर भी वो वापस बोली, पर अपने मुझे कुछ जरूर काम से बुलाया है। ऋषभ उसे किस करना छोड़ अपनी तरफ मोड़ता है और अपनी जेब से एक मंगल सूत्र और सिंदूर की एक डिब्बी निकालकर माही को पहनाने लगता है। अवनी ने देखा मंगल सूत्र एक पेंडेंट जैसा है जिसपे छोटे छोटे अक्षरों में आर के लिखा है। फिर ऋषभ माही की मांग में सिंदूर भरते हुए बोला, अब तुम पूरी तरह से मेरी बीवी लग रही हो। माही कुछ जवाब नहीं देते, बस एक क्यूट से स्माइल दे देती है। फिर कुछ याद आते बोली, अच्छा ये जरूरी काम था।
ऋषभ ना में सिर हिलाते हुए बोला, इससे भी एक जरूरी काम है। माही कुछ बोलने ही वाली थी कि ऋषभ उसे लिप्स पर किस करते हुए बोला, स्वीटहार्ट तुम भूल कैसे गई, आज हमारी शादी हुई है तो आज हमारी फास्ट नाइट भी होगी। माही ऋषभ के किस करने से थोड़ी हैरान थी, पर जब ऋषभ की बात सुनी तो वो आंखें बड़ी कर ऋषभ को देखने लगी और उसे डर लग रहा था। भले दोनों ने पहले ही सब कर लिया हो, पर असल मायने में तो आज उनकी फास्ट नाइट थी, क्योंकि पहले जो भी हुआ वो मजबूरी में हुआ और उस वक्त माही होश में नहीं थी, पर अब उसे वो सब होश में करना था जिससे उसे डर लग रहा था। माही सब सोच ही रही थी कि ऋषभ ने उसे अपनी गोद में उठा बेड पर लेटा दिया और उसके ऊपर आते हुए उसे किस करने लगा। माही बस चुपचाप लेटी थी, उसे समझ नहीं आ रहा था वो क्या करे। ऋषभ उसके लिप्स छोड़ उसके कॉलरबोन पर किस करने लगा। माही ऋषभ को किस करने से सिहर रही थी, फिर भी उसने हिम्मत कर बोला, ऋषभ। ऋषभ माही की आवाज़ सुन उसे किस करना छोड़ उसे देखने लगा। माही ऋषभ की आंखों में देख बोली, क्या ये हम कभी और नहीं कर सकते? मुझे थोड़ा वक्त चाहिए, मैं अभी इन सब के लिए तैयार नहीं हूँ। ऋषभ को माही की बातें अच्छी तो नहीं लगी, पर वो ये भी जानता था कि माही अभी मन में क्या सोच रही होगी और ये डर तो सभी लड़कियों के अंदर होता है। ऋषभ ने माही के सिर पर किस करते हुए बोला, ठीक है मैं तुम्हें कल तक का वक्त देता हूँ, पर कल मैं कोई बहाना नहीं सुनूंगा। माही ये जानकर थोड़ा खुश थी कि ऋषभ ने उसे छोड़ दिया, पर ये जान के दुख भी था कि कल वो नहीं बच पाएगी। फिर भी उसने मन में बोला, जो भी हो आज तो बच गई, कम से कम कल कोई तरीका ढूंढ ही लूंगी ऋषभ से बचने का। ऋषभ उसे देख समझ गया था कि माही क्या सोच रही है। वो मन में बोला, स्वीटहार्ट तुम जो भी सोच लो कल मुझसे नहीं बच पाओगी। फिर माही को देख बोला, तुम्हें सुनाई दिया मैंने क्या बोला? ऋषभ की आवाज़ सुन माही अपने ख्यालों से बाहर आए और हाँ में गर्दन हिला दिया। ऋषभ उसके ऊपर से उठा और साइड में बैठते हुए बोला, जाओ जाके फ्रेश हो जाओ। माही फट से उठी और वॉशरूम में चली गई। ऋषभ उसकी तेजी देख एक स्माइल के साथ बोला, पागल लड़की। और वो भी वहां से उठा और अपने स्टडी रूम में चला गया। आधे घंटे बाद माही एक बाथरोब पहनकर बाहर आई, पर उसे याद आया कि वो तो अपना सामान लाए ही नहीं है। फिर वो कुछ सोचकर ऋषभ को ढूंढने लगी, पर ऋषभ कहीं नहीं दिखा। तभी उसे एक गेट से किसी के चिल्लाने की आवाज़ आई। माही उस गेट के पास जा गेट ओपन कर अंदर गई तो देखा ऋषभ किसी को फोन पे गुस्से से डांट रहा था। माही चुपचाप उसके सामने जाके खड़ी हो गई। ऋषभ ने जब माही को देखा तो फोन काट उसके पास आया और उसे अपनी बाहों में भरते हुए बोला, स्वीटहार्ट एक घंटे पहले ही तो तुमने कहा तुम्हें वक्त चाहिए और अब तुम खुद ही मुझे सिड्यूस करने आई हो। ऋषभ की बातें सुन माही चिढ़ते हुए बोली, मैं तुम्हें कोई सिड्यूस करने नहीं आई हूँ, मेरे पास कपड़े नहीं है पहनने को। ऋषभ माही की बात सुन बोला, अच्छा तो ये बात है।
फिर उसे गोद में उठा बाहर स्टडी रूम से बाहर जाने लगा। माही उसके गले में हाथ डाल उसकी गोद में झूल रही थी। ऋषभ अपने रूम में आकर माही को अपने कॉल्जेट रूम में ले जाता है और एक साइड जाके उसे खड़ा कर देता है। फिर एक डोर से लाइट करता है। अंदर का नज़ारा देख माही सरप्राइज रह गई। उस डोर के पीछे माही के लिए एक अलग सा ही कोलजेट रूम था जहां माही के साइज की हर तरह के कपड़ों के साथ मैचिंग शूज़ और ज्वेलरी रखे हुए थे, चाहे वो पार्टी वियर हो या नॉर्मल वियर, सब कुछ वहां मौजूद था। ऋषभ माही को ऐसे सरप्राइज होता देख बोला, अगर कुछ कम लगे तो बता दो, मैं और मांगा दूंगा। उद्धरण चिन्ह। अवनी जो कपड़ों को देख सरप्राइज थी वो होश में आए और बोली, नहीं नहीं ये तो बहुत सारे हैं, अगर मैं हर रोज भी एक ड्रेस पहनूं तो भी मैं एक साल तक बिना रिपीट किए पहन सकती हूँ। ऋषभ एक स्माइल के साथ बोला, अच्छा ठीक है। फिर वो बाहर आ गया और बेड पर बैठ अपना काम करने लगा। उसके जाने के बाद माही ने एक नाइट ड्रेस निकाली और चेंज कर रूम में आई। उसने देखा ऋषभ बहुत ही फोकस के साथ अपना काम कर रहा था। माही उसे देख मन में बोली, काम करते वक्त तो और भी ज़्यादा हैंडसम लगत है। ऋषभ को जब किसी की आंखों की तपिश महसूस हुई तो उसने सर उठाकर देखा तो पाया माही उसे एक टक ताड़ रही है। उसको देख ऋषभ के फेस पर एक स्माइल आ गई। ऋषभ उसी स्माइल के साथ बोला, तुम्हारा ताड़ना हो गया हो तो आके सो जाओ, तुम्हें कल कॉलेज भी जाना है। माही जो ऋषभ में खोई थी वो ऋषभ की बात सुन शकपका गई और हकलाते हुए बोली, मैं मैं तुम्हें थोड़ी न देख रही थी। उद्धरण चिन्ह। फिर एटीट्यूड से बोली, तुम इतने भी हैंडसम नहीं हो कि माही उर्फ डार्क ऑफ क्वीन तुम्हें देखे। माही की बात सुन ऋषभ बेड से उठा और उसके पास आने लगा। माही उसे पास आता देख पीछे होने लगती है। पीछे जाते जाते माही दीवार से लग गई। ऋषभ उसके सामने खड़ा हुआ और अपना सिर नीचे करने लगा। माही ने ऋषभ को अपने करीब आते देख आंखें बंद कर ली और मन में बोली, माही तूने ये क्या किया, अब ये तुझे छोड़गा नहीं। ऋषभ माही की हालत देख मन ही मन हंस रहा था। फिर वो माही के कान के पास जाके धीरे से बोला, अच्छा मुझे नहीं तो किसे देख रही थी बीवी। माही जो सोच रही थी कि ऋषभ उसे किस करेगा वो ऋषभ की बात सुन आंखें खोल उसे देखने लगी पर कुछ जवाब नहीं दिया। ऋषभ माही के कानों को किस करते हुए बोला, ऐसे मत देख पगली, कुछ कुछ होता है। माही ऋषभ की बात पर शर्मा गई। ऋषभ उसे शर्माता देख उसे अपनी गोद में उठा बेड पर लेटा देता है। माही चुपचाप एक साइड चली गई। उसे थोड़ा अनकंफर्टेबल लग रहा था ऋषभ के साथ एक ही बेड पर सोने में, पर वो अब हस्बैंड वाइफ थे तो माही उसे मना भी नहीं कर सकती थी।
ऋषभ उसे एक साइड खिसकता देख लाइट बंद कर उसकी कमर से पकड़ अपनी तरफ खिंच लिया और अपने सीने से लगा उसके बालों में अपना मुंह डाल बोला, तुमने मेरे सवालों का जवाब नहीं दिया कि तुम मुझे नहीं तो किसे देख रही थी। माही जो ऋषभ से छुटना चाहती थी पर ऋषभ उसे छोड़ ही नहीं रहा था। माही गुस्से में उसकी तरफ मुड़ी पर जब ऋषभ की आंखों में उसके लिए बेसुमार प्यार देखा तो वो शांत हो गई और उसके सीने में अपना मुंह घुसाते हुए शर्मा कर बोली, मैं तुम्हें देख रही थी पर अब मुझे परेशान मत करना, मुझे सोना है। ऋषभ उसकी बात पर बहुत खुश हुआ और उसके बालों पर हाथ फेरने लगा। दोनों एक दूसरे के गले लगे, कब सो गए पता ही नहीं चला। नेक्स्ट मॉर्निंग ऋषभ को जल्दी उठने की आदत थी। ऋषभ ने अपनी आंखें खोली तो उसे अपने ऊपर किसी का भार महसूस हुआ। उसने अपने ऊपर सो रही माही को देखा जो किसी बंदर के बच्चे के जैसे उसके ऊपर बड़े आराम से सो रही थी। ऋषभ ने माही के चेहरे पे आ रहे बालों को हटाकर बोला, गुड मॉर्निंग स्वीटहार्ट। पर माही अभी भी वैसे ही सोई रही। ऋषभ ने उसे धीरे से सईद में लेटाया और बेड से उठ क्लोजेट रूम में चला गया। थोड़ी देर में वो जिम वियर पहन वापस रूम में आया और माही को देख जिम की तरफ निकल गया। जिम में वो जिम में गया तो देखा अक्षत वहाँ पहले से ही जिम कर रहा था। अक्षत को आज इतना जल्दी देख ऋषभ को कुछ अजीब लगा क्योंकि अक्षत हमेशा जिम आने में आनाकानी करता था, वो तो बस ऋषभ के डर से जिम आता था। अक्षत ने जब ऋषभ को देखा तो उसके पास आया और चिढ़ाते हुए बोला, बीवी आ गई तो अब नींद ही नहीं खुल रही है क्या, जरा टाइम तो देख, सुबह के छह बज रहे हैं। ऋषभ उसकी बात सुन उसे घूरने लगा और बोला, वो सब छोड़ ये बता आज तू इतनी जल्दी कैसे? अक्षत मजाक छोड़ सीरियस होते हुए बोला, ऋषु कल माही ने डेविड के सारे बेस तबाह कर दिए हैं और डेविड के आदमी अब माही को ढूंढ रहे हैं। ऋषभ अक्षत की बात सुन परेशान होते हुए हरनी के साथ कहा, पर माही ने डेविड के सारे बेस क्यों तबाह किए? जवाब में अक्षत बोला, पता नहीं ऋषु, पर कुछ तो बात है जो माही बार बार डेविड से उलझ रही है। ऋषभ सोचते हुए बोला, हम अब ये तो उससे पूछने पर ही पता चलेगा। अक्षत को कुछ याद आया और ऋषभ को देख बोला, ऋषभ मल्होत्रास का आगे क्या करना है, उनके आदमी हर जगह उन्हें ढूंढ रहे हैं। ऋषभ माही के ख्यालों से बाहर आया और सोचते हुए बोला, उसके जितने भी आदमी दिखे उन्हें पकड़ लो और मल्होत्रास की कंपनी में अफवाह फैला दो कि कंपनी दिवालिया होने वाली है। अक्षत ऋषभ की बात सुन बोला, उनके आदमी पकड़ना तो ठीक है पर अफवाह क्यों? ऋषभ एक डेविल मुस्कान के साथ बोला, क्योंकि मल्होत्रास की जान उनकी कंपनीज में बसती है और अफवाह से उनकी कंपनी की वैल्यू खुद गिरने लगेगी। कंपनी ही ना रही तो जीते जी उन्हें वो तकलीफ होगी जो उन्हें मरने के बाद भी याद रहेगी। अक्षत ऋषभ की बात समझ गया और कुछ नहीं बोला। फिर दोनों जिम एक्सरसाइज करने लगे। एक घंटे बाद ऋषभ जिम से कर वापस अपने रूम में आया तो देखा माही अभी भी सो रही है।
ऋषभ उसके पास गया और उसका कंबल खींचने लगा, पर माही को कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, वो वैसे ही सोई रही। ऋषभ ने उसे उठाने की बहुत कोशिश की पर माही मजाल है उठ जाए। ऋषभ अब परेशान हो गया था। उसने बेड के साइड में रखे पानी के जग को उठाया और माही पे उड़ेल दिया। माही चिल्लाते हुए उठी, बचाओ बचाओ मुझे बचाओ, बाढ़ आ गई। और बड़ी ही फुर्ती के साथ उठकर ऋषभ की कमर पर अपने दोनों पैर लपेट उससे चिपक गई। ऋषभ को तो एक पल के लिए समझ नहीं आया अभी हुआ क्या। फिर उसने माही को देखा जो किसी बंदर के बच्चे के जैसी उससे चिपकी हुई थी। ऋषभ ने धीरे से उसके कान में कहा, स्वीटहार्ट यहाँ कोई बाढ़ नहीं आई है, तुम उठ नहीं रही थी, मैंने तुम्हारे ऊपर पानी फेंका बस। माही जो आंखें बंद कर ऋषभ के सीने से लगी हुई थी वो आंखें खोल ऋषभ को देखते हुए बोली, आपकी हिम्मत कैसे हुए सुबह सुबह मुझे ऐसे उठाने की, मैं आपको छोड़ूँगी नहीं। ऋषभ ने उसकी लाल हो रही नाक में किस करते हुए बोला, तुमने तो मुझे पहले ही पकड़ लिया और मुझे तो नहीं लग रहा कि तुम्हारा कोई इरादा है मुझे छोड़ने का। ऋषभ ने ये सब बहुत ही सिडेक्टिव वे में बोला था। ऋषभ की बात सुन माही ने ध्यान दिया वो ऋषभ से किस तरह चिपकी हुई थी, ये देख शर्म के मारे उसके गाल एकदम लाल हो गए थे। वो फट से उसे छोड़ सीधा खड़ी हो गई और अपने बाल सही करते हुए बोली, आपने मुझे इतनी जल्दी क्यों उठाया है? ऋषभ उसे कमर से पकड़ एक झटके से अपने करीब कर लिए और उसके बालों को कान के पीछे करते हुए बोला, स्वीटहार्ट तुम्हें आज कॉलेज जाना है और तुम अब तक सो रही हो। इस पर माही ऋषभ से छुटने की कोशिश करते हुए बोली, छोड़िए मुझे, क्या बार बार मुझसे चिपकते रहते हैं और मुझे कॉलेज जाने में बस दस मिनट है तो लगता। तभी उसे याद आया वो अभी अपने अपार्टमेंट में नहीं ऋषभ के पैलेस में है और यहाँ से कॉलेज बहुत दूर है। उसने एक बार वॉल क्लॉक को देखा, फिर ऋषभ को देख जल्दीबाजी में बोली, छोड़ो मुझे वरना मैं आज फिर लेट हो जाऊंगी। ऋषभ ने भी उसे छोड़ दिया। माही दौड़कर वॉशरूम में चली गई। उसको भागता देख ऋषभ के फेस पर स्माइल आ गई, फिर वो भी दूसरे रूम के वॉशरूम में चला गया। करीब आधा घंटे बाद ऋषभ अपने रूम में आया और अपने क्लोजेट रूम में चला गया तो देखा माही बाथरोब पहने बड़े असमंजस से अपने कपड़ों को देख रही थी। ऋषभ उसके पास गया और उसे पीछे से हग कर उसके शोल्डर पर अपना सर रख बोला, क्या हुआ स्वीटहार्ट, इतनी परेशान क्यों लग रही हूँ? माही मुंह लटका बोली, मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या पहनूं, मुझे आज साड़ी पहनने का मन था पर पर मुझे पहनना नहीं आता। ऋषभ माही की बात सुन उसे अपनी तरफ पलट बोला, बस इतनी सी बात के लिए तुम इतनी परेशान थी, मैं पहना दूंगा। ऋषभ की बात सुन माही की आंखों में चमक आ गई और वो चहकते हुए बोली, आपको साड़ी पहनाना आता है?
ऋषभ ने उसकी नाक खींचते हुए बोला, हाँ क्यों नहीं, मुझे नहीं आ सकता क्या? माही अपनी बात को सही करते हुए बोली, नहीं नहीं, मेरा मतलब ये है आप एक लड़के हैं, आपको कैसे। वो इतना ही बोल पाई होगी कि ऋषभ ने उसकी बात बीच में कटते हुए बोला, मैंने अपनी मोम को देखकर सीखा है, मुझे ज़्यादा अच्छे से तो नहीं आता पर शायद तुम्हें पहना दूँ। माही मोम का जिक्र सुन थोड़ा उदास हो गई। ऋषभ उसे उदास देख बोला, क्या हुआ स्वीटहार्ट? माही बात घुमाते हुए बोली, कुछ नहीं। फिर थोड़ा रुकते हुए बोली, ये बताओ आप अपनी फैमिली से कब मिला रहे हो? मैंने तो उन्हें देखा तक नहीं है, कैसे है वो लोग, मुझे पसंद भी करेंगे या नहीं? ऋषभ उसे शांत करते हुए बोला, जल्द ही मिलाऊंगा, तुम उन्हें बहुत पसंद आयोगी। उद्धरण चिन्ह। फिर वो बात पालटते हुए बोला, चलो अब जल्दी से रेडी हो जाते हो, तुम्हें कॉलेज भी जाना है। थोड़ी देर में ऋषभ ने माही को साड़ी पहना दी और उसके देखा जो किसी परी से कम नहीं लग रही थी। उसने उसकी मांग भरी और उसके माथे पर किस कर बोला, you are looking so beautiful my sweetheart. फिर वो भी अपने कपड़े चेंज करने लगा। माही ने एक बार खुद को शीशे में देखा तो ब्लू कलर की साड़ी उसके गोरे रंग पर चार चांद लगा रही थी। वो बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। उसने देखा ऋषभ ने उसे इस तरह से तैयार किया है कि वो एक शादीशुदा लड़की लगे। मांग में सिंदूर, गले में छोटा सा आरके के नाम का मंगलसूत्र। माही अपने में ही खोई थी कि ऋषभ उसके पीछे आके खड़ा हो अपने बाल सही करने लगा। आज दोनों ने मैचिंग ड्रेस पहनी थी। माही तो उसे देखते ही रह गई क्योंकि वो थ्री पीस में बहुत ही हैंडसम लग रहा था। उसका ध्यान ऋषभ की बात से टूटा। ऋषभ बोला, अब ताड़ना हो गया हो तो नीचे चले। माही ऋषभ की बात सुन अपनी नजरें चुराने लगी। उसके गाल पूरी तरह से लाल हो चुके थे, जो ऋषभ को उसके और भी नजदीक जाने के लिए मजबूर कर रहे थे। ऋषभ ने एक झटके से उसे अपने करीब खींच लिया। अचानक हुई इस हरकत से माही के लिप्स एकदम ऋषभ के करीब आ गए। दोनों एक दूसरे की सांसों को महसूस कर रहे थे। ऋषभ की करीबी का एहसास ज़्यादा बढ़ने पर माही दौड़कर कमरे से बाहर चली गई। हाल में ऋषभ और माही दोनों एक साथ नीचे आ रहे थे। हाल में बैठे अक्षत उन दोनों को देख सोफे से उठा और दोनों को गिरीट किया। माही ने भी उसे गिरीट किया। ऋषभ ने कुछ नहीं बोला और सीधे डाइनिंग टेबल की तरफ चल दिया। अक्षत और माही ने एक दूसरे को देखा, फिर वो भी ऋषभ के पीछे चल दिया। सब जाके टेबल पर बैठ गए। एक मेड ने उनका ब्रेकफास्ट लगाया। ऋषभ के प्लेस में बहुत सारे नौकर चाकर थे, पर उनके सामने सिर्फ एक ही मेड आ सकती थी जिनकी उम्र लगभग चालीस होगी, जिसे ऋषभ पिछले कई सालों से जानता है। ऋषभ उसके सामने कोई मास्क नहीं लगाता। सब चुपचाप ब्रेकफास्ट कर रहे थे, तभी माही को कुछ याद आया और वो अक्षत को देख बोली, आप लोग कॉलेज नहीं जाओगे? अक्षत खाना छोड़ माही को आंखें फाड़े देखने लगा। अक्षत को अवनी से ये उम्मीद नहीं थी कि शादी के बाद वो इतनी रिस्पेक्ट से बात करेगी। कहा वो तू तड़क करने वाली अब आप बोल रही है।
अक्षत फिर से खाते हुए ही जवाब दिया, अब कॉलेज जाके क्या करना, जिसके लिए गए थे वो काम तो हो गया। ऋषभ चाहता था कि तुम उसे प्यार करो तो वो तो हो गया और आज कंपनी में बहुत काम भी है। फिर थोड़ा रुकते हुए बोला, और हाँ, मुझे इतनी रेस्पेक्ट देने की ज़रूरत नहीं है, मुझसे पहले जैसे ही बात करो। माही ने आगे कुछ नहीं बोला। थोड़ी देर में सबने अपना ब्रेकफास्ट खत्म कर लिया। माही ने अपना कलेज बाग उठाया। ऋषभ ने पहले ही माही का सारा सामान उसके अपार्टमेंट से मंगा लिया था और बाहर जाने लगी। ऋषभ माही को बिना कुछ बोले जाते हुए रोका। माही वही रुक गई और ऋषभ की तरफ सवालिया नजरों से देखने लगी। ऋषभ उसके पास आया और धीरे से बोला, मुझे गुड बाय किस चाहिए। माही आंखें बड़ी बड़ी कर उसे देखने लगी, फिर बोली, कौन सी गुड बाय किस? ऋषभ ने माही को कमर से पकड़ अपनी तरफ खिंचा और हल्के से उसके लिप्स पर किस कर दिया। माही सौख रह गई, वो होश में ऋषभ की बात से आई जो कह रहा था, ये वाली गुड बाय किस। माही ने एक हाथ अपने लिप्स पर रख पीछे दिखा जहां अक्षत और वो मेड थोड़ा शौक थे। ऋषभ का ये रूप देख और अक्षत तो माही पर धीरे धीरे हंस भी रहा था, वही वो मेड खुश लग रही थी। शर्म से माही का चेहरा पूरा लाल हो गया। वो ऋषभ से छुटने की कोशिश करते हुए बोली, आप छोड़िए मुझे, सब हमें देख रहा है। ऋषभ को भी याद आया यहाँ अक्षत और वो मेड भी है। उसने माही को फट से छोड़ा और अपने कपड़े सही करने लगा। माही ऋषभ के चंगुल से छुटते ही ऐसे भागी जैसे उसके पीछे कुत्ता पड़ गया हो। उसको ऐसा भागता देख सबकी हंसी छुट गई। अक्षत ऋषभ के पास आया और बोला, चले। ऋषभ ने एक नज़र उसे देखा, फिर सिर्फ हम बोला। दोनों जब बाहर आए तो देखा माही किसी से लड़ रही थी। दोनों उसके पास पहुंचे। जैसे ही बॉडीगार्ड ने ऋषभ को देखा वो सिर झुका खड़ी हो गई। ऋषभ माही के पीछे खड़े हुए बोला, क्या हुआ अवनी? माही ऋषभ की तरफ मुड़ी और गुस्से से उसे घूरते हुए बोली, करना क्या चाहते हैं आप? ऋषभ को माही की बात नहीं समझ आई। वो बोला, मैंने क्या किया? इस बार माही चिढ़ते हुए बोली, आपने बिना मुझसे पूछे मेरे लिए एक बॉडीगार्ड क्यों हायर किया है? ऋषभ को अब समझ आया माही किस बात पर भड़की है। वो माही को शांत करते हुए साइड में ले गया और बोला, देखो माही, ये बस तुम्हारी सेफ्टी के लिए है। तुम सिर्फ अब माही नहीं हो, तुम मेरी वाइफ भी हो और तुम्हें कुछ हो गया तो मैं कैसे रहूँगा? जवाब में माही बोली, पर मुझे ये सब पसंद नहीं और किसी ने इसे मेरे साथ देखा तो दस बातें पूछेंगे और मैं क्या बोलूँगी कि मैं तुम्हारी वाइफ हूँ। नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती, इससे मेरी लाइफ को खतरा हो सकता है।
ऋषभ को माही की बात सही लगी और कुछ सोचते हुए बोला, किसी को कुछ नहीं पता चलेगा, मैं कुछ करता हूँ। फिर वो वापस से उस लेडी बॉडीगार्ड की तरफ गया और उसे कुछ समझने लगा। वो सब समझ वहाँ से चली गई। माही भी अब तक ऋषभ के पास आ गई। उसने एक बीएमडब्ल्यू की चाबी ली और उसमें बैठने लगी। तभी ऋषभ उसे रोकते हुए बोला, इसमें कहाँ जा रही हूँ? माही बोली, कॉलेज जा रही हूँ और कहा। ऋषभ उसके पास आया और बोला, तुम इसमें नहीं जा सकती, ये बॉडीगार्ड काज है। जवाब में माही बोली, तो मैं किसमें जाऊँ? ऋषभ ने एक कार की तरफ इशारा करते हुए बोला, इसमें। माही ने उस तरफ देखा तो एक ब्लू कलर रोल्स रॉयस खड़ी थी। तभी वो कार माही के सामने आके रुकी और एक गार्ड ने बैकडोर ओपन किया। माही चुपचाप जाके पीछे बैठ गई। उसके बैठते ही ड्राइवर ने कार कॉलेज की तरफ मोड़ दी। कार के जाते ही ऋषभ ने अक्षत को एक बार देखा। अक्षत समझ गया ऋषभ क्या बोलना चाहता है। उसे किसी को मैसेज कर दिया और ऋषभ को देख बोला, हमारे आदमी माही के आगे पीछे ही रहेंगे। ऋषभ ने कुछ नहीं बोला और अपनी ब्लैक बेंटली में बैठ कुंद्रा इंडस्ट्रीज की तरफ चल पड़ा। उसके सारे बॉडीगार्ड भी उसके आगे पीछे चल रहे थे। एक घंटे बाद कॉलेज में माही की कार कॉलेज में इंटर हुई। सब उस कार को आंखें फाड़े देख रहे थे। सबको उम्मीद थी कि ये कार भी अक्षत की ही होगी। तभी वो कार कॉलेज के गेट पर आके रुकी। उसमें से एक ड्राइवर निकला और पीछे का डोर ओपन किया। माही अपनी साड़ी सही करते हुए उतरी। जैसे ही सबने माही को देखा उनका मुंह खुला का खुला ही रह गया। लड़कों का मुंह तो इसलिए खुला था क्योंकि आज तक उन्होंने माही को कभी साड़ी में नहीं देखा था और आज साड़ी में वो कुछ ज़्यादा ही होट लग रही थी। वही लड़कियों को ये भरोसा नहीं हो रहा था माही इतनी महंगी कार से कैसे उतर रही है और उनको उससे जलन भी हो रही थी। तभी सबकी नज़र उसकी मांग में भरे सिंदूर पे गई। अब सबको समझ आया माही ने आज साड़ी क्यों पहनी है और इतनी महंगी कार उसके पास कैसे, पर अब लड़कियों को उससे और भी ज़्यादा जलन हो रही थी। ड्राइवर ने माही से परमिशन ली और वहां से चला गया। ड्राइवर के जाते ही वहां उसकी दोस्त कोमल आ गई और माही को ऊपर से नीचे तक देखते हुए कहा, यार माही तू साड़ी इतनी सुंदर भी लग सकती है, मैंने सोचा नहीं था। और चिढ़ते हुए बोली, या फिर ये ऋषभ का प्यार का असर है। माही कोमल की बात पर ब्लश करने लगी और बोली, तू भी ना कोमल क्या बोल रही है। कोमल उसे और छेड़ते हुए बोली, मैं सच बोल रही हूँ, अपने चेहरे को देख किसी टमाटर की तरह लाल हो गया है। फिर कुछ याद आते कोमल बोली, माही कल तो तुम्हारी फर्स्ट नाइट थी, कैसी रही? माही जो अभी तक ब्लश कर रही थी कोमल की बात सुन उसे याद आया कि ऋषभ ने कहा था कि आज उनकी फर्स्ट नाइट होगी।
माही को कहीं खोया देख कोमल उसे और परेशान करते हुए बोली, लग रहा है कुछ ज़्यादा ही अच्छी गई है जो अभी तक उसके ख्यालों में खोई है। और कोमल हंसने लगी। माही जो अभी सोचने में बिजी थी वो होश में आई और चिढ़ते हुए बोली, चुप कर कोमल, क्या अनाब सनाब बक रही है। कोमल माही को थोड़ा गुस्से में देख चुप हुए और सीरियस टोन में पूछा, क्या हुआ माही, कल कुछ हुआ है क्या? ऋषभ तुझसे प्यार नहीं करता? माही कोमल की बात बीच में कटते हुए बोली, नहीं नहीं, उन्होंने कुछ नहीं है। और थोड़ा सेड होते हुए बोली, वो तो मुझसे बहुत प्यार करते हैं, मैं ही उन्हें सही से प्यार नहीं दे पा रही। कोमल कंफ्यूज होते हुए बोली, ये तू किसी उन्हें उन्हें बोल रही है और तू किसे प्यार नहीं दे पा रही है? माही कोमल को समझते हुए बोली, अरे पागल, मैं उन्हें अपने हस्बैंड को बोल रही हूँ, मैं उनकी ही बात कर रही हूँ। कोमल बोली, तू ऋषभ को उन्हें उन्हें क्यों बोल रही, ऋषभ भी तो बोल सकती है। जवाब में माही बोली, शादी के बाद लड़कियां अपने हस्बैंड का नाम नहीं लेती। कोमल उसे घूरते हुए बोली, अब ये किस महागुरु में बोला तुझे? जवाब में माही नजरें चुराते हुए बोली, वो मैंने टीवी में देखा है। कोमल माही के बात सुन अपना सिर पिट बोली, तू पागल है माही, टीवी की बातों को सच मान रही है। माही गुस्से से बोली, तुझे अपने पति को जैसा बुलाना हो बुलायो, मैं उन्हें जैसे मन करे वैसे बुलाऊगी। कोमल समझ गई माही उसकी एक नहीं सुनेगी, वो बोली, अच्छा ठीक है, अब ये बता तू उसे प्यार कैसे नहीं दे पा रही है। इस पर माही शर्माते हुए सब बात दिया कि उनके बीच कल क्या हुआ और ऋषभ ने उसे सिर्फ आज का वक्त दिया है और ये भी बताया कि माही अभी उसके साथ ऐसा कुछ नहीं करना चाहती। कोमल माही की बात सुन हंसने लगी और बोली, तू पहली लड़की होगी जो अपने ही पति को अपने करीब नहीं आने दे रही है, बेचारा ऋषभ। इस पर माही चिढ़ते हुए बोली, यार कोमल, मैं तेरी हेल्प मांग रही हूँ उनसे आज बचने के लिए और तू उन्हीं की साइड ले रही है। कोमल माही को थोड़ा समझाते हुए बोली, देख माही, तुम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हो और हस्बैंड वाइफ भी हो, तो तुझे ये सब एक ना एक दिन तो करना ही होगा, फिर अभी करने में क्या दिक्कत है। माही जो कोमल की बात सुन रही थी वो मन में बोली, कोमल का कहना भी ठीक है, आज नहीं तो कल हमारे बीच ये सब होना ही है, तो इससे भागने का तो कोई फ़ायदा नहीं। कोमल उसे कहीं गुमसुम देख थोड़ा शरारती लहजे में बोली, और वैसे भी कौन सा ये तेरा फर्स्ट टाइम है जो इतना सोच रही है। माही जो अपने आप से ही बातें कर रही थी कोमल की बात सुन बुरी तरह से चिढ़ गई और बोली, कोमल उस वक्त में होश में नहीं थी और उन्होंने जो भी किया बस मेरी जान बचने के लिए किया। इस पर कोमल बोली, अच्छा अच्छा ठीक है, इतना चिढ़ क्यों रही है, अब चल लेक्चर का टाइम हो गया है, आज भी लेट हुए तो शर्मा सर फिर कुछ ना कुछ सुनाएंगे।
फिर दोनों क्लास में लेक्चर अटेंड करने चली गई। कुंद्रा इंडस्ट्रीज। पूरे ऑफिस में हड़कंप मचा हुआ था क्योंकि आरके आज फिर ऑफिस आ रहा था। वैसे ऋषभ ऑफिस लगभग दिल्ली आता था पर वो हमेशा सिगरेट रास्ते से आता है, इसलिए किसी को कुछ पता नहीं चलता था। तभी छः माइनस सात गाड़ियों का काफिला बिल्डिंग के सामने आके रुकी। गाड़ियां देख मैनेजर दौड़ता हुआ आया और सिर झुका खड़ा हो गया। तभी ड्राइविंग सीट से रोनित निकला और बैक गेट खोला। ऋषभ अपने कोट को सही करता हुआ उतरा। इस वक्त उसने मास्क लगा रखा था। उसके उतरते ही मैनेजर ने उसे गिरीट किया। ऋषभ ने कोई जवाब नहीं दिया और ऑफिस के अंदर चल दिया। उसके पीछे एक साइड रोनित तो एक साइड अक्षत चल रहे थे, बाकी बॉडीगार्ड उन्हें कवर कर चल रहे थे। ऋषभ को देख सभी स्टाफ अपनी जगह से खड़े हो गए और गिरिट करते हैं। ऋषभ सबको कोई जवाब नहीं देता और सीधा अपनी प्राइवेट लिफ्ट से अपने फ्लोर पे चला गया। वो सीधा अपने कैबिन में जरूरी काम करने लगा। वहीं रोनित और अक्षत दोनों अक्षत के कैबिन में चले गए। मुंबई यूनिवर्सिटी। माही और कोमल अभी बातें कर रहे थे कि शर्मा सर अंदर आए। सबने उन्हें खड़े होकर गिरीट किया। शर्मा ने सबको बैठने का इशारा किया। तभी उनकी नज़र माही पर पड़ी और वो माही के मांग में सिंदूर देख शौक थे। असल में जब माही को ऋषभ झरने से नीचे गिरे थे तब अक्षत ने सबको ये बता दिया था कि वो लोग घर जाए, आरके की टीम उन्हें ढूंढ लेगी और बाद में अक्षत ने बता दिया था कि माही और ऋषभ मिल चुके हैं और दोनों सही सलामत है, इसलिए उन्हें माही को यहाँ देख हैरानी नहीं हुई बल्कि उसकी शादी से हुई। शर्मा सर ने माही से पूछा, माही तुम ठीक तो और तुमने शादी कब की? शर्मा सर की बात सुन क्लास में कुछ बच्चों को नहीं पता था कि माही ने शादी कर ली है। वो सब भी आंखें फाड़े माही को देखने लगे, जिसमें ज़्यादातर लड़के ही थे। सबने जैसे ही माही को साड़ी में देखा तो देखते ही रह गए। देखे भी क्यों न, यूं ही नहीं अवनी को कॉलेज की ब्यूटी क्वीन कहते हैं, पर जैसे ही सबको ये याद आया माही अब मैरिड है, सबके चेहरे लटक गए। माही जगह से खड़ी हुए और बोली, सर मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मेरी शादी अभी कल ही हुई है। ये बात जान के सब हैरान तो हुए पर कुछ नहीं बोले, क्योंकि कॉलेज में आए दिन ऐसे किस्से सुनने को मिलते थे कि स्टूडेंट ने भागकर शादी कर ली या कोर्ट मैरिज कर ली। शर्मा सर ने अवनी की बात सुन कॉन्ग्रेट्स कहा और फिर बैठने का इशारा किया। माही के बैठते ही सर ने माही से अपना ध्यान हटा बोले, स्टूडेंट आप लोगों की क्लास में आज एक न्यू स्टूडेंट ज्वाइन होने वाली है, मिस कृति। सब बड़ी ही क्यूरियोसिटी के साथ गेट पर देखने लगे। एक लड़की ऑफ शोल्डर वाइट टॉप के साथ ब्राउन मिनी स्कर्ट पहने अंदर आई। उसने अपने बालों का पोनीटेल बना रखा था। उसे देखते ही लड़कों के मुंह से लार टपकने लगी और लड़कियां तो जल भून के राख हो गई। एक लड़की ने अपनी बगल वाली लड़की से बोला, ये माही और कोमल कम थे जो अब तीसरी भी आ गई। बगल वाली लड़की सेड होते हुए बोली, हाँ यार पर कर भी क्या सकते हैं।
वही माही तो आंखें झपकाना भूल गई थी। उसे ऐसा देख कोमल बोली, माही तू क्यों उसे आंखें फाड़ देख रही है, तुझे सुंदर नहीं है। इस पर माही कोमल को देख बोली, अरे पागल, मैं उसे देख नहीं रही, हैरान हूँ कि ये यहाँ कैसे। कोमल कंफ्यूज होते हुए बोली, तू उसे पहले से जानती है क्या, जो उसे यहाँ देख हैरान है? इस पर माही ने जवाब दिया, हाँ वो मेरी बॉडीगार्ड है, ऋषभ ने हायर किया। माही की बात सुन कोमल की आंखें बाहर आने को थी। उसने अपने आप को संभाला और बोली, क्या सच में यार, ये इतनी सुंदर लड़की भी बॉडीगार्ड हो सकती है? माही ने हाँ में सिर हिलाया, फिर कीर्ति को देखने लगी। कोमल भी कीर्ति को देखने लगी। शर्मा सर ने कीर्ति का इंट्रो दिया, फिर उसे बैठने को बोला। कीर्ति सीधा माही के पीछे वाली डेस्क पे जाके बैठ गई जहां ऋषभ और अक्षत बैठते थे। कीर्ति से कई लड़कों लड़कियों ने बात करने की कोशिश की पर उसने सबको इग्नोर कर दिया। शर्मा सर अपना लेक्चर ले चले गए। उनके जाते ही क्लास में आशीष और उनके कुछ दोस्त आ गए। उनके आते ही क्लास में एकदम शांति छा गई। आशीष सीधा माही के सामने खड़े हो गए। माही ने एक बार आशीष को देखा और फिर इग्नोर कर अपना काम करने लगी। आशीष को बर्दाश्त नहीं हुए और माही की बाजू कस के पकड़ते हुए उठाया और दांत पिसते हुए चिल्लाया, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे अलावा किसी और से शादी करने की, कौन है वो? माही को ऐसा पकड़ता देख कीर्ति तुरंत एक्शन में आ गई थी पर माही ने अपने हाथ से उसे रोक दिया था। माही को दर्द हो रहा था, वो अपना हाथ छुड़ा आशीष पर उंगली पॉइंट करते हुए बोली, मेरी हिम्मत अभी तक तुमने देखी कहा है और मेरी मर्जी में जिससे चाहूँ उसे शादी करूँ, तुम होते कौन हो मुझसे पूछने वाले। आशीष माही के थोड़ा करीब आया और आंखों में आंखें डाल बोला, तुम्हारा होने वाला पति, मैं तुमसे प्यार करता हूँ और मेरे अलावा तुम किसी और से शादी नहीं कर सकती। फिर वो एक पेपर देते हुए बोला, तुम आज ही उससे डिवोर्स लोगी। माही को आशीष की बातों में जुनून साफ दिख रहा था और उसको आशीष की बातों पर गुस्सा भी आ रहा था। वो बोली, अगर मैं उसे डिवोर्स ना दूँ तो? इस पर आशीष हंसते हुए बोला, वो जो भी हो आज इस दुनिया में उसका आखिरी दिन होगा। इस पर माही और कोमल की हंसी छुट गई और हंसते हुए ही बोली, जाओ मैं नहीं देती डाइवोर्स, तुम्हें जो करना है कर लो। वही पूरी क्लास जो कब से उन सब की बातें सुन रहे थे वो माही को हंसता देख शौक रह गए। जब आशीष ने माही को इस बात से डरता ना देख मन में बोला, ऋषभ तो नहीं हो सकता, उसका बैकग्राउंड उतना पावरफुल नहीं है और अक्षत भी जब तक आर के नहीं चाहेगा तब तक उसका साथ नहीं देगा, मतलब इसका हस्बैंड कोई और है।
फिर माही को देख एक तीखी स्माइल के साथ बोला, इतना बड़ा आदमी है क्या तुम्हारा हस्बैंड, आखिर है कौन हम भी जाने। असल में आशीष ने माही की कार नहीं देखी थी, नहीं तो उसे पता होता कि माही का हस्बैंड नॉर्मल इंसान नहीं है। तभी पीछे से किसी की गुस्से से भरी खतरनाक आवाज आई, मैं हूँ वो। उस आवाज को सुन क्लास में जितने लोग थे सबकी रूह कांप गई। कुछ लोग तो उस आवाज को पहचान गए। सबने गेट की तरफ देखा तो वहाँ आर के अपने दोनों हाथ पॉकेट में डाल खड़ा था। वो क्लास के अंदर आया, उसके पीछे अक्षत, रोनित और डीन के साथ कुछ सीनियर प्रोफेसर अंदर आए। आर के को देख आशीष से तो पैर ही कांपने लगे। वही पूरी क्लास ने जब आर के को पहली बार सामने से देखा था विश्वास नहीं कर पा रहे थे ये आर के है। लड़कियां तो उसकी बॉडी और ओरे से इतनी अट्रैक्ट हो रही थी, पर वो उससे कुछ बोल नहीं सकती थी क्योंकि सबको पता है आर के को लड़कियों से नफरत है। माही भी थोड़ा हैरान थी कि ऋषभ यहाँ कैसे, वो तो ऑफिस गया था ना। ऋषभ सीधा माही के पास आया और उसे गले लगा लिए। माही ने भी उसे गले लगा लिया। फिर ऋषभ माही से दूर हुए और पूछा, क्या हुए स्वीटहार्ट, किसी ने तुम्हें परेशान किया? माही ने ना में सिर हिलाया और बोली, आप यहाँ कैसे? ऋषभ जवाब में बोला, कीर्ति ने मुझे मैसेज किया था कि तुम्हें कोई परेशान कर रहा है तो मैं जल्दी से यहाँ आ गया। माही ऋषभ की बात सुन कीर्ति को घूरने लगती है। कीर्ति अपना सिर झुका चुपचाप खड़ी रहती है। ऋषभ माही का चेहरा पकड़ अपनी साइड करता है और बोला, उसकी कोई गलती नहीं है, मैंने ही उसे तुम्हारी हर इन्फॉर्मेशन देने को बोला था। माही फिर ऋषभ को घूरने लगती है पर कुछ नहीं बोलती। ऋषभ को कुछ याद आया और वो आशीष की तरफ देख बोला, तुम मेरे बारे में जानना चाहते थे, बोलो क्या हुआ? आशीष की जान तो हलक में अटक गई और ऋषभ के पैर पकड़ते हुए बोला, आर के सर मुझे माफ़ कर दो, मुझे नहीं पता था माही नहीं, मेरा मतलब है माही मैम आपकी वाइफ है, मुझे पहले पता होता तो मैं उनसे कभी बदतमीजी नहीं करता। ऋषभ ने अक्षत को इशारा किया। अक्षत और रोनित दोनों दौड़कर आए और आशीष को उठा के वहां से ले गए। आशीष को ऐसे लेजता देख माही ऋषभ से बोली, आप प्लीज़ उसे कुछ मत करिएगा, उसे पता नहीं था वरना वो मेरे पास भी नहीं आता। ऋषभ माही के बाल उसके कानों के पीछे करते हुए बोला, बड़ी फिक्र हो रही है उसकी, पर तुम बोल रही हो तो मैं उसे कुछ नहीं करूँगा। फिर एक बार पूरी क्लास को देख ऋषभ अपनी रोबदार आवाज में बोला, आप सब ने जो भी आज यहाँ देखा है उसे अपने दिमाग से निकाल देना और ये बात कि माही मेरी वाइफ है इस रूम से बाहर नहीं जानी चाहिए, वरना आप सभी लोग अच्छे से जानते हो मैं क्या कर सकता हूँ।
ऋषभ की धमकी सुन सबके पसीने छुटने लगे। माही ने ऋषभ का हाथ पकड़ धीरे से बोली, आप सबको डरा रहे हैं, आप जाइए, ये बात बाहर नहीं जाएगी। ऋषभ थोड़ा झुका और माही के गालों पर किस करते हुए बोला, स्वीट हार्ट अभी तो जा रहा हूँ, रात में मिलते हैं। माही ऋषभ के किस करने से शौक में थी क्योंकि उसे उम्मीद नहीं थी कि ऋषभ सबके सामने उसे किस करेगा। उसका चेहरा पूरा लाल हो चुका था। ऋषभ ने एक बार माही को देखा जो पूरी लाल हो गई थी। उसे इस हालत में देख ऋषभ को बहुत मजा आ रहा था। फिर एक बार क्लास में सभी लोगों को घूरा जैसे बोल रहा हो, मेरी बात याद रखना। फिर कीर्ति को कुछ इशारा कर वहां से चला गया। उसके पीछे डीन और सारे प्रोफेसर भी चले गए। आर के जाते ही सबने एक गहरी सांस ली कि अभी थोड़ी ही देर हुआ होगा कि क्लास में दौड़ते भागते डीन और शर्मा सर आए और माही के सामने सिर झुका बोले, मैम आशीष की वजह से आपको जो भी तकलीफ हुई है उसके लिए हमें माफ़ कर देना, आगे से हम ध्यान रखेंगे कि आपको कोई परेशान ना करे। कॉलेज के डीन और सीनियर प्रोफेसर को ऐसे सिर झुका माफ़ी मांगता देख माही को अच्छा नहीं लगा। वो बोली, सर आप माफ़ी मत मांगिए, इसमें आपकी कोई गलती है, और शर्मा सर आप तो मेरे प्रोफेसर हैं, आप कैसे अपने स्टूडेंट से माफ़ी मांग सकते हैं। इस पर शर्मा सर बोले, मैम अब आप सिर्फ स्टूडेंट नहीं है, मिस्टर आर के की वाइफ भी है और ये कॉलेज भी आपका ही है भी, ऊपर से हमारी गलती की वजह से आपको तकलीफ हुई तो माफ़ी तो मांगना ही पड़ेगी। माही के साथ पूरे क्लास के कान खड़े हो गए कि ये कॉलेज माही का है। माही बोली, आप ये क्या बोल रहे हैं, ये कॉलेज मेरा कब से हो गया? इस पर डीन बोला, मैम आर के सर ने ये कॉलेज खरीद लिया है और ये कॉलेज अब आपके नाम पर है। माही के साथ पूरी क्लास हैरान थी कि जिस कॉलेज में वो पढ़ रहे हैं वो अब माही का है। माही मन में सोची, उन्होंने मेरे लिए कॉलेज क्यों खरीदा, इसकी क्या ज़रूरत थी। फिर डीन और शर्मा सर की तरफ देखा। उन्हें देख माही को समझ आ गया था कि डीन और शर्मा सर ऐसे नहीं जाएंगे, इसलिए उसने दोनों को माफ़ कर दिया। वो लोग वहां से चले गए। उनके जाते ही कुछ लड़के लड़कियां माही को कॉन्ग्रेट्स करने लगे, बाकी तो माही की किस्मत से जल रहे थे। माही ने भी सबको रिप्लाई दिया। तभी प्रोफेसर आ गए और सब उनका लेक्चर अटेंड करने लगे। शाम का वक्त, माही कॉलेज से सीधा घर आए। आते आते उसे पाँच बज गए थे। उसने आज डिसाइड कर लिया था कि वो आज अपने आप को ऋषभ को सौंप देगी। घर आ माही ने कविता ताई चालीस साल वाली मेड के पास जाके टेरेस को अच्छे से डेकोरेट करने को बोल दिया। कविता ताई को समझ आ गया था माही क्या करना चाहती है। उन्होंने बाकी नौकरों को बुला इंस्ट्रक्शन दे दिया। माही सीधा अपने रूम में चली गई, रेडी होने चली गई। रात आठ बज चुके थे। ऋषभ की कारें पैलेस में आई। ऋषभ कार से उतरा और अंदर आया। उसके साथ अक्षत नहीं था क्योंकि आज उसे कुछ जरूर काम था, इसलिए वो घर नहीं आने वाला था। या कहे तो माही ने उसे आज कोमल के पास भेज दिया था। झूठा बहाना बनाकर उसने कोमल से पहले ही बात कर ली थी।
ऋषभ ने देखा पूरा पैलेस खाली है, वहां पर कविता ताई भी आज दिखाई नहीं दे रही थी, इसलिए वो सीधा अपने कमरे की तरफ चल दिया। जब वो रूम में गया तो देखा पूरे कमरे में सिर्फ अंधेरा था। उसने अपना मास्क उतारा और कमरे की लाइट जला इधर उधर माही को देखने लगा। तभी किसी ने उसे पीछे से हग कर लिया। ऋषभ इस टच को अच्छे से पहचानता था। वो माही को अपने समाने करते हुए गले से लगा लिया और बोला, क्या हुआ स्वीटहार्ट? माही बड़ी ही क्यूट सी आवाज में बोली, आप इतना लेट क्यों हो गए? मैं आपका कब से इंतजार कर रही हूँ। ऋषभ उसे बालों को सेलाते हुए बोला, वो आज ऑफिस में कुछ जरूरी काम था इसलिए थोड़ा लेट हो गया, वैसे क्यों इंतजार कर रही थी मेरा? माही ऋषभ से थोड़ा दूर हुई बोली, मुझे आपको कुछ दिखाना है। ऋषभ ने अब ध्यान दिया कि माही बहुत अच्छे से रेडी हुई थी। उसने रेड कलर की साड़ी पहनी थी जो कि उसके गोरे रंग पर खिल रही थी। माही पूरी शादीशुदा लड़की की तरह तैयार हुई थी। उसने अपने बालों को कर्ल किया था जिससे माही बहुत ही खूबसूरत लग रही थी। ऋषभ तो उसमें कहीं खो ही गया था। उसे अपने आप को ऐसे देखता देख माही ब्लश करने लगी। वो बोली, आप ऐसे क्या देख रहे हैं? ऋषभ माही की बात सुन हड़बा गया और बोला, कुछ तो नहीं। फिर उसकी आंखों में देख बोला, आज तुम बहुत खूबसूरत लग रही हो। और फिर रुक बोला, तुम इतना रेडी हो कहीं जा रही हो क्या? माही बोली, हाँ और आप भी चल रहे हैं। ऋषभ बोला, पर कहा? माही बोली, वो आपको जाके ही पता लगेगा। फिर उसने टेबल से एक ब्लैक कलर की पट्टी निकली और ऋषभ की आंखों पर बंधने लगी। ऋषभ बोला, ये क्यों बंध रही हो? माही बोली, क्योंकि वो आपका सरप्राइज है। ऋषभ कुछ नहीं बोला और उसका हाथ पकड़ उसके साथ जाने लगा। माही ऋषभ को टेरेस पर लाई और उसकी पट्टी खोल दी। वहां का नज़ारा देख ऋषभ भी सरप्राइज हो गया क्योंकि माही ने पूरे टेरेस को फूल से सजा रखा था और हर जगह लाइट और मोमबत्तियां थी। वहीं बीचों बीच एक डाइनिंग टेबल था और उसके पीछे एक बड़ा सा बेड लगा था जिसे फूलों से सजाया हुआ था। ऋषभ सब देख समझ गया कि माही ने सब क्यों किया है। वो माही को कमर से पकड़ अपनी तरफ खिंचा जिससे माही उसके सीने से जा लगी। ऋषभ थोड़ा सिडेक्टिव आवाज में बोला, स्वीटहार्ट तुम तो मुझसे भागती रहती हो, आज खुद कैसे? ऋषभ इतना कहते कहते माही के काला बोन को किस करने लगा। माही की धड़कन रोलर कोस्टर की तरह चलने लगी। वो ऋषभ की खुशबू से वो मदहोश हो रही थी, फिर भी वो उसे रोकते हुए बोली, आपने डिनर नहीं किया, पहले हम डिनर करते हैं फिर ये सब कर लगे, अभी पूरी रात बाकी है। ऋषभ माही की बात सुन धीरे से बोला, स्वीटहार्ट आज मैं डिनर में तुम्हें ही खाऊंगा। इतना बोल वो वापस से उसे किस करने लगा।
माही कुछ बोलने ही वाली थी कि ऋषभ ने उसके लिप्स पर अपने लिप्स रख किस करने लगा। वो उसे बहुत ही डीप और पैशनेटली किस कर रहा था। माही भी अब धीरे धीरे अपना कंट्रोल खोने लगी। अब वो भी उसके किस का रिस्पॉन्स करने लगी। करीब आधे घंटे बाद जब माही को सांस लेने में दिक्कत होने लगी तो वो उससे दूर हुआ और उसे अपनी गोद में उठा बेड की तरफ ले जाने लगा। माही को बहुत शर्म आ रही थी, इसलिए उसने ऋषभ के सीने में अपना सिर छुपा लिया। ऋषभ ने उसे बेड पर बैठाया और दोबारा से उसे किस करने लगा। किस करते करते ऋषभ ने माही को बेड पर लेटा दिया, फिर उसके लिप्स छोड़ उसके नेक और कॉलर बोन पर किस और बाइट करने लगा। उसके काटने से माही की आहें निकल रही थी जो कि ऋषभ को और एक्साइट कर रही थे। उसका एक हाथ माही के कमर पर चल रहे थे। वो उसे किस करना छोड़ एक बार माही को देखा जो आंखें बंद कर सब कुछ फील कर रही थी। माही को जब लगा ऋषभ उसे किस नहीं कर रहा तो उसने अपनी आंखें खोली तो देखा ऋषभ उसे बड़े प्यार से देख रहा था। ऋषभ बोला, मैं आगे बढ़ो। माही इस पर शर्मा गई और अपनी पलकें नीचे कर ली। ऋषभ को अपना जवाब मिल गया था। वो फिर से माही को किस करने लगा। ऋषभ ने माही को किस करते हुए उसे उल्टा कर दिया। उसके सामने इस वक्त माही की गोरी पीठ थी। ऋषभ माही की पीठ पर किस के साथ बाइट करने लगा, साथ ही उसके बेलाउज की डोरिया खोलने लगा। माही ऋषभ के हर एक किस के साथ सिहर रही थी और बाइट के साथ उसकी आहें निकल रही थी। वो अपनी आंखें बंद कर ऋषभ जो कर रहा था करने दे रही थी। ऋषभ ने धीरे धीरे उसके पूरे कपड़े निकाल दिए। अब माही को बहुत शर्म आ रही थी। उसे अपने दोनों हाथों से अपने चेस्ट को कवर कर लिया। ऋषभ उसको ऐसा करता देख अपनी सिडिक्टिव वॉइस में बोला, स्वीट हार्ट, मुझसे क्या शर्माना, मैं तुम्हारा पति हूँ। उसने उसके दोनों हाथ उसके सिर की पीछे ले जाके लॉक कर दिए और वापस से माही को किसके साथ बाइट भी करने लगा, साथ ही एक हाथ से उसके चेस्ट को भी मसलने लगा। ऋषभ बहुत ज़्यादा वाइल होता जा रहा था। माही को बहुत दर्द हो रहा था। वो धीरे से बोली, प्लीज़ थोड़ा धीरे, दर्द हो रहा है। ऋषभ ने माही की बात पर ध्यान नहीं दिया और एक हाथ से उसके कमर और पेट पर चलाने लगा। ऋषभ धीरे धीरे अपना हाथ उसके निचले हिस्से में ले गया। जैसे ही माही को अपने निचले हिस्से में ठंड का ये एहसास हुए उसकी आंखें खुल गई और उसे उसकी बॉडी में एक करेंट जैसा लगा। ऋषभ ने माही के नीचे के बचे हुए कपड़े भी फाड़कर फेंक दिए और उसके निचले हिस्से को सहलाना शुरू किया, जिससे अवनी की सांसें और तेज हो गई और उसकी सिसकियां निकलने लगी। उसकी आवाज़ सुन ऋषभ और एक्साइटेड हो गया और वो और जोर से सहलाने लगा। माही की बॉडी अब गर्म हो चुकी थी। माही ने उसका हाथ पकड़ा और उसे रोकते हुए धीरे से बोली, अब और मत तड़पाए। ऋषभ उसकी बात का मतलब समझ गया। उस फट से अपने कपड़े उतरे और उसके ऊपर आया गया। उसने माही और खुद पे एक ब्लैकेट डाला, फिर उसके लिप्स पर लिप्स रखे और उसकी टेंगों को फैला तेजी से अंदर इंटर हो गया।
उसके इंटर होते ही माही की चीख निकली पर उसके गले में ही रह गई। भले ही वो माही का सेकंड टाइम था पर उसे अभी भी बहुत दर्द हुआ। माही के आंखों में आंसू आ गए। ऋषभ ने धीरे धीरे अंदर बाहर करना शुरू कर दिया। माही ऋषभ को रोकने की कोशिश कर रही थी पर ऋषभ कहाँ रुकने वाला था। ऋषभ उसका ध्यान भटकाने के लिए उसे और डिप किस करने लगा। थोड़ी देर बाद माही का दर्द कम हो गया और वो भी ऋषभ का साथ देने लगी। अब वहाँ सिर्फ माही के सिसकियों की आवाज़ें आ रही थी। दो घंटे बाद माही पूरी तरह से थक गई थी। वो ऋषभ से अपनी अलसाई आवाज़ में बोली, मैं बहुत थक गई हूँ, अब छोड़ दीजिए। ऋषभ अपनी स्पीड और बढ़ाते हुए बोला, स्वीटहार्ट अभी तो स्टार्ट किया है, तुम इतनी जल्दी थक गई। इस पर माही कुछ नहीं बोल पाई। उसे समझ आ गया था ऋषभ इतनी जल्दी उसे नहीं छोड़ने वाला। माही ने अपने आप को ढीला छोड़ दिया और ऋषभ को अपना काम करने दिया। एक बार फिर से वह सिर्फ माही की सिसकियाँ सुनाई दे रही थी। रात तीन बजे ऋषभ पूरी तरह से सेटिस्फाइड हो गया। वो माही से अलग हुआ और उसके बगल में लेट गया। उसने माही और अपने को ब्लैंकेट से सही से कवर किया। माही इतना थक चुकी थी कि वो अपनी आंखें भी नहीं खोल पा रही थी। ऋषभ ने उसकी आंखों पर किस किया और बोला, तुम ठीक हो? माही आंखें बंद करे ही बोली, आपने इतना परेशान किया है, ठीक कैसे रहोगी? उसकी बात सुन ऋषभ के फेस पर एक स्माइल आ गई और माही को अपनी बाहों में लेकर सो गया। माही ने भी उसे पकड़ सो गई। नेक्स्ट मॉर्निंग शुभ के नौ बाज रहे होंगे। ऋषभ की नींद खुली। उसने माही को देखा जो किसी छोटे बच्चे के तरह उससे चिपक कर सो रही थी। ऋषभ उसके बालों को सहलाते हुए बोला, गुड मॉर्निंग स्वीटहार्ट, अब उठ भी जाओ, देखा सुबह हो गई है। माही अपनी अलसाए आवाज में बोली, सोने दीजिए ना, रात भर भी सोने नहीं दिया था आपने। इस पर ऋषभ कुछ बोल नहीं पाया और माही को सोते हुए देखने लगा। तभी ऋषभ के फ़ोन पर किसी का फ़ोन आया। पहले तो ऋषभ ने इग्नोर किया पर बार बार फ़ोन आने से वो भी इरिटेट हो गया। उसने फ़ोन उठा देखा तो अक्षत का फ़ोन था। उसने फ़ोन पिक किया। उधर से अक्षत हड़बड़ाते हुए बोला, ऋषु अवनी कहाँ है? ऋषभ बोला, माही मेरे साथ है और क्या हुए, तुझे इतना परेशान क्यों लग रहा है? उधर से अक्षत गहरी सांस लेते हुए बोला, अच्छा है माही तेरे साथ है, मैं तो डर ही गया था, उसका फ़ोन लग ही नहीं रहा था। ऋषभ बोला, अरे हुआ क्या है ये तो बता। अक्षत थोड़ा सीरियस होते हुए बोला, ऋषु डेविड माही को पागलों की तरह ढूंढ रहा है, उसने अपने सारे आदमी मुंबई में बुला लिए हैं, यहाँ तक कि वो खुद मुंबई आ रहा है, मुझे डर लग रहा है माही ने उसके सारे बेस उड़ा दिए, कहीं उस वजह से तो नहीं वो माही को ढूंढ रहा है। इस पर ऋषभ बड़े शांत भाव से बोला, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, वो इतनी छोटी वजह से यहाँ नहीं आएगा, मामला कुछ और है।
फिर उसने माही को देखा जो ऋषभ के फ़ोन की आवाज़ से उठ चुकी थी और ऋषभ की बातें सुनने की कोशिश कर रही थी। उधर से अक्षत बोला, ऋषु मुझे भी वही लगत है, एक काम कर, तू माही से क्यों नहीं पूछता, वो हमेशा डेविड के पीछे क्यों पड़ी रहती है, शायद हमें पता लग जाए वो यहाँ क्यों आया है। ऋषभ ने बस हम में जवाब दिया और फ़ोन काट माही को अपनी बाहों में भर लिया। माही ने भी अपना सर उसके सीने पर रख बोली, क्या हुआ, आप इतना सीरियस क्यों लग रहे हैं? इस पर ऋषभ बोला, कुछ नहीं, एक प्रॉब्लम हो गई है, वो सब छोड़ो, क्या तुम मेरे एक सवाल का जवाब दोगी? माही ने अपना सिर उठा ऋषभ को देखा और बोली, अगर मुझे सवाल सही लगा तो जवाब जरूर दूंगी। ऋषभ उसके बोलों को सहलाते हुए बोला, तुम हमेशा डेविड के पीछे क्यों पड़ी रहती हो, कोई बात है जिस वजह से तुम ऐसा करती हो? माही ऋषभ का सवाल सुन चुप हो गई। फिर थोड़ी देर में बोली, मुझे उसके काम अच्छे नहीं लगते इसलिए, और अब मैं आपके कोई सवालों का जवाब नहीं दूंगी। ऋषभ को माही की आंखों में कुछ और ही दिख रहा था, पर उसने इस वक्त कुछ ना बोलना ही सही समझा।